अभी जो आपने वीडियो देखा है इसको हम थोड़ी दर में डिसकस करेंगे पहले लेक्चर को स्टार्ट कर लेता है तो गाईज आज है तारिक 11 ऑक्टूबर 2022 और है टूसडे देखेंगे आज के दहिंदू कम्प्लीट न्यूस्पेपर को अनलाइज करेंगे बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग को इस लेक्चर का पीडिएफ चाहिए तो क्या करना है सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलिग्राम दन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना दीपच यादा वेजुकेशन यूपी एसी आप लोग को यह वला चैनल मिल जाएगा इस पे क्लिक करना और जाकर इस चैनल को जॉइन करना देखो अगर आप लोग को इस तरीके से यह चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडिएफ लिंक के नाम से एक लिंक दिया गया है जैसी आप उस प क्लिक करोगे यह चैनल आटोमेटिकली ओपन हो जाएगा इसको जाके जॉइन करेना जॉइन करने से फाइदा क्या होगा यहां पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडिएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं नाव बढ़ते हैं आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेशन के साथ स्टार्ट करेंगे तो आज आप सभी लोग को मैप में जाकर देखना है कर्च इस ट्रेट को कहां पर है यह एक्जैक्ली लोकेटेड अच्छे से मैप में देखना दन उसके ब बहुत असान सा है क्या बोलता है विच वन आफ दा फॉलिंग इस लोकेटेड इन दा बस्तर रीजन नीचे ऑप्शन में आपको अलगलग नैशनल पार्क के नाम दिये गए बताना यह है कि कौन सा एक ऐसा एरिया है जो की बस्तर रीजन के अंदर इस्थत देखने को अपशन ए बोलता है बान्दा उगव नैशनल पार्क ऑपशन भी दनदेली संक्च्वरी ऑप्शनि राजजी नैशनल पार्क या फिर अपशनD इंद्रवती नैशनल पार्क तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कॉमेंट सेक्शन में देना है एटली सभी को उसमें पा अंसर का discussion हम लोग करेंगे तो चलो शो बार हम करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थमनेल वाले important article के दरफ जो कि आज के front page पर भी आपको दिख रहा होगा अभी से लगबक 4-5 दिन पहले होता क्या है जो क्राइमिया ब्रिज है ना जो की रश्या और क्राइमिया को connect करता है उस पदले में लगबक 75 missiles कल दाग दिये हैं युकरेन के उपर और उस missile की वज़ा से युकरेन के अंदर बहुत ज़्यादा destruction मचा हुआ है वो सारी बाते हम लोग समझेंगे लेकिन काफी सरे लोग नए होंगे जिनको इसके बारे में अभी basic जानकारी होगी नहीं तो बिलकुल basic से समझने की कोशिश करेंगे आखरकार ये सब हो क्या रहा है देखो आज से तीन दिन पहले की बात है चार दिन पहले की बात है होता क्या यहाँ पर आपको युकरेन देखने को मिलेगा युकरेन के नीचे आपको देखने को मिलेगा क्राइमिया वाला region और क्राइमिया य युक्रे से जब आप लोग इस्टन साइड में आओगे तो यहाँ पर आपको रश्या नजर आता है यहाँ से पूरा रश्या हो जाएगा यह वाला पोर्शन हम लोग रश्या की तरह इमेजन कर सकते हैं उपर आपको रश्या देखने को मिल जाता है सिंपल बात हो गई अब आपको यह क्राइमिया नजर आ रहा है ना इस वाले क्राइमिया रीजन को साल 2014 में रश्या ने अपनी टेरिट्रिव में एड़ कर लिया था वैसे 2013 में इसको कबजा लिया था और 2014 में रश्या ने क्या किया इसको अपनी टेरिट्रिव में एड़ कर लिया कौन से वाला री बिच्ञाइब बिच्छी बाते है कि जब रश्या ने इस क्राइम या रिजन को grasp को खतियाया तो उसके बाद में इसके साथ में कंड्र, कनेक्टिज वीटी को भी बनाना रखना पड़ता, अब्वियस सी बाते क्राइमिय को गपजाने के भाद में, connectivity बनानी पड़ेगी लेकिन रश्या की connectivity यहाँ पर थी नहीं क्योंकि रश्या आपको यहीं दक्से में देखने को मिलेगा तो इसलिए होता क्या है रश्या यहाँ पर एक bridge बनाता है बीच में आपको यह bridge नजर आएगा यह रहा इस ब्रिज से रश्या ने इस क्राइमिया वाले रिजन को connect कर लिया इस bridge को आपको कर्च रेल रोड ब्रिज के नाम से भी जानते हैं क्योंकि यहाँ पर railway की facility और road की facility दोनों ही देखने को मिलती है लेकिन हाली में इस bridge को bomb से उड़ा दिया गया यूकरेन ने यहाँ पर इस bridge को bomb से उड़ाया है वही आपने starting में जो वीडियो देखा है न वो उसी bridge का है तो bomb से जब उड़ाया तो जो railway bridge है वो तो थोड़ा सा बचा हुआ है लेकिन जो road वाला bridge है वो पूरी तरह से खतम हो चुका है इससे Russia को बहुत नुकसान हुआ billions of dollars का वो bridge तयार था अब हुआ यहाँ पर यह है कि Russia उस bridge को वापस restore कर रहा है यह तो कहानी एक तरफ हो गई लेकिन उसके बाद क्या होता है यूकरेन के अंदर हम लोग देखते हैं आप social media platform पर जाओगे तो वहाँ पर भी आपको बहुत सरे pictures देखने को मिलेंगे जहाँ पर Ukrainians celebrate कर रहे हैं इस चीज़ को कि हाँ हमने रश्या का जो bridge है उसको उड़ा दिया है इसका celebration चल ला था obvious ही बात है इस चीज़ से जो रश्या है वो काफी नराज रहेगा नराज हुआ भी wait कर रहा था चुप था starting में रश्या तो चुप रहने के बाद यहाँ पर अब कल कदम क्या उठाया गया कि रश्या ने लगाता 75 मिसाइल 75 मिसाइल यहाँ पर दाग दिये हैं युकरेन के उपर में तो 75 मिसाइल यहाँ पर रश्या की साइट से युकरेन के उपर दाग दिये गए हैं जिससे कि रश्या की जो capital है कीव उसके आसपास के और भी बहुत सारे एरियाज है वहाँ पर बहुत जादा डिस्ट्रक्शन हुआ है और ये वाली वीडियोज भी आपको सोचल मीडिया प्लाटफोंस पर देखने को मिल जाती है तो जितनी भी बाते मैं आपको बताई हैं वो सब आपको यहाँ पर आर्टिकल में देखने को मिल जाती है तो अभी क्या हुआ जब ये ब्रिज डैमेज हुआ रश्या को नुकसान हुआ रश्या ने बाद में 75 मिसाल्स दाइक दिये और उन मिसाइल की अगर हम लोग बात करें ये बिसिकली मिसाइल गिरने के बाद का जो डिस्ट्रक्शन है उस पर्टिकलर इमेज को यहां पर दिखाया गया है फिर बोला ये जा रहा है कि आपने देखा यूकरेन की जो प्रेसिडेंट है वोलोदमिर जलिंस की इनका वीडियो भी बाहर आया कि रश्या का बहुत ज़दा अटायक हो रहा है ये सारी चीज़े वो आपके एक्जाम के लिए रेलिवेंट है नहीं बसकली इतना सा पॉइंट ध्यान रखना नौ फ़ानिली बात आती है इंडिया के स्टांस की इंडिया ने क्या स्टांस लिया यहां पर तो देखो मंडे में इंडिया ने बोला कि देखो हमना बहुत ज़ादा चिंतित हैं इस पर्टिक्लर इशू को लेकर इंडिया ने अपना डीप कंसर दिखाया इंडिया ने यहां पर बोला कि जो वाइलेंस है यह बहुत ज़ादा बढ़ चुका युकरेन के अंदर में अब डीप कंसर दिखाते हैं भारत ने बोलाई कि देखो जरुरत हमें यह है कि इमीडियेटली तुरंती हमें कदम यह उठाना है कि यह दोनों कंट्रीज आपस में बैट कर बातचीत कर लें बातचीत कर लेंगे अपने आप में जो सलुशन है वो निकल कर आएगा नहीं तो यह जो वार है न यह और ज़दा बत्तर रूप लेता चले जाएगा तो यह था इस पूरे आर्टिकल के अंदर आई होप आपको सारी बात है बहुत अच्छे से क्लियर हो चुकी है बिल्कुल बैगराउंड इन्फोर्मेशन के साथ में इसके बाद में यही पर एक छोटा सा आर्टिकल लेखने को मिलेगा यह भी कल बहुत जादे नियूज में था समाजबादी पार्टी के लेडर है मुलायम सिंग्यादव इनकी कल मृत्यू हो जाती है उत्तरपरदेश के तीन बार चीफ मिनिस्टर बन चुके थे हैना अब लास्ट में यहाँ पर क्या होता है तो छोटा सा आर्टिकल था यह भी नियूज में था तो सोचा आपको बता दिया जाए चलो नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं और क्या हमाली है रेलेवेंट आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा काम करना वीडियो पे जो लाइक का बटन उसको प्रेस कर देना हम लोग उन्हें टार्गेट रखा है 5K प्लस लाइक का जो की हमेशा रखते हैं और आप लोग एचीव करवाते हो आज भी आपको करवाना है साधी साथ में मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट हो सकते हो इंस्टाग्राम पे जाना सर्च बॉक्स में टाइप करना दीपश जैद वेजुकेशन आपको यह वला प्रोफाइल मिलेगा यहाँ पे आप मेरे साथ में परसनली कनेक्ट कर पाओगे और मेक्शोर करना कि आप लोग नीचे कॉमेंट में पार्टिसिपेशन करो कॉमेंट में जो भी आपसे पूछा जाए उसका अंसर लिखा करो क्योंकि कॉमेंट में आपका पार्टिसिपेशन बढ़ेगा तो मेरे साथ में इंगेजमेंट आप सभी लोग का बढ़ता रहता है मतलब मैं लोगों के नाम से उनकी प्रोफाइल से फिर उनको जानने लगता हूँ तो आप भी यहाँ पर कॉमेंट में पाटिसिपेट किया करो अगला आर्टिकल आपको बिजनस पेच पर देखने को मिलेगा लेकिन बहुत इंपोर्टेंट है आपको बताओगा नोबेल प्राइस दिये जा रहे हैं अब जब नोबेल प्राइस की बात करते हैं तो यह अलग-लग कैडिगरीज में दिये जा रहे हैं तो वो किसको दिया गया तो यहाँ पर आपको यह तीन व्यक्ति देखने को मिलेंगे इस पैसिफिकली बात करें तो सबसे पहली बात आपको यह वाले जो फ्रंट पर आपको यह व्यक्ति नज़रा रहे हैं जिनका नाम है बैन बर्नान के इनको यहाँ पर यह प्राइस दिया गया यह Nobel Prize in Economic Science और इन्होंने इस प्राइस को बाकी इन दोनों व्यक्तियों के साथ में शेयर गिया है यह बात यहाँ पर बताए जा रही है अब क्यों दिया गया उसके पीछे का रिजन क्या इसको समझने की कोशिश करता है देखोई जो व्यक्ति आपको देख रहे है ना यह US के Federal Reserve के Chairman रह चुके है मतलब जैसे करेंट टाइम पर इंडिया के अंदर में Reserve Bank of India है Reserve Bank of India कौन सा बैंक है यह basically एक Central Bank है है ना वैसी यहाँ पर USA के अंदर अमेरिका का जो Central Bank है वो क्या है वो है Federal Reserve तो Federal Reserve के former Chairman है यानि की एक समय पर वो Chairman हुआ करते थे Ben Barnan के इनको यहाँ पर यह Award दिया गया Nobel Prize in Economic Science ओव्यसी बात है बैंकिंग सेक्टर और Finance की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर Economic Science का मुद्द आई जाता है Question यह है कि Sir Reason क्या है क्यों दिया गया था यह Nobel Prize देखो एक समय था साल 2007 से लेकर 2008 के बीच का यह सभी लोग को याद होगा ठीके ना मतलब उस समय पर नहीं अब जब लोग पढ़ते हैं तो याद होगा इस वले Time Period को हम लोग Financial Crisis के नाम से जानते हैं यहां पर यह समय एक ऐसा समय था जहां पर बहुत ज़दा Financial Crisis स्टार्ट हुआ बहुत ज़दे बुरे हाला थे दुनिया बर की एकनॉमी पूरी तरह से डाउन हो चुकी थी स्टॉक मार्केट वगरा खतम सा हो चुका था बहुत डाउन लेवल पर था यह हाला थे उस समय पर अजानक से यह चीज़ें यहां पर देखने को भी थी लोग ना अपने बैंक से जो पैसा है उसको लगातार विड्रॉ कर रहे थे बैंक को उसे पैसा निकल रहा था बैंक पर कोई विश्वास वगरा बच्चा नहीं था यह सारी चीज़ें यहां पर नज़र आ रही थी और अगर थोड़ा सा और लंबे समय तक यह हाला टेक थे तो बैंक वगरा का सिस्टम आप कर सकतो एक तरीके से खतामी था क्योंकि लोगों ने बहुत सारा पैसा बैंकों से निकाल लिया था यह बैसिकली फाइनेशल क्रैसिस का टाइम पीरिड था दो हजार साथ से आठ के बीच में तो जो अमेरिका है ना अमेरिका भी बहुत ज़ादा डेप्रेशन से गुजर रहा था तो उस डिप्रेशन से या फिर आपके सकते हो उस एकनोमिक फाल से निकालने का काम जो है वो इन ही व्यक्ति ने किया था उस अमेरिका को जो एक बैसिकली डिप्रेशन पूरी तरह से फसावा था उस डिप्रेशन से बाहर निकाला था BEN BARONUN के ने दो that is why यहाँ पर इनको यह Nobel Prize in Economic Science दिया गया है बाकी इन दो व्यक्तियों को क्या काम है जिनके साथ में इन्होंने अपना प्राइस शेयर किया देखो यहाँ पर यह जो Mr. Diamond है और साधी साथ में Mr. Divway गये इन्होंने यहाँ पर क्या किया ना इन्होंने यहाँ पर बोला बिसिकलिए इन्होंने जोड दिया कि जो सरकार है वो क्या करें लोगों के deposit के उपर guarantee प्रॉवाइट कर वा है मतलब क्या है मैं आपको समझाता हूँ लोगों ने बैंकों से पैसा निकालना स्टार्ड कर दिया था तो यहाँ पर इन्हों ने बोला कि भाया जो सरकार है वो क्या कर सकती है वो यहाँ पर ensure कर सकती है कि लोगों ने जो भी पैसा deposit क्या है न उसके ओपर guarantee provide करवाई आपका पैसा सही है बिलकूल safe है एक guarantee उनके deposit के ओपर मिल जाएगी तो लोग यहाँ पर वो पैसा नहीं निकालेंगे जिसकी वेसे financial crisis थोड़ा सा थमा था दो इनका भी काफी बड़ा रूल था और इनका रूल था ही ये उस समय पर आप कह सकते हो कि मैंने आपको बता है ना प्रेडल रिजर्व के चेयर परसन हुआ करते थे जिसकी वेसे आपर इनको ये noble prize in economic science दिया गया ये थी पूरी कहानी छोड़ा सा आर्टिकल था चोड़ा सा पहरा था सारी एक-एक information मैंने आपको बता दिया है करना क्या है exam के लिए आपको ध्यान में रखना है noble prize in economics साधी साथ में ये तीन नाम आपको ध्यान में रखना है ये साल 2022 की क्रेडिगरी वाले है दूसरी important चीज़ दो ध्यान में रखनी है जहां से prelims में question बन सकता है ये वाला picture है ना इस वाले picture को अपने पास में save कर लेना मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ exactly क्या क्या ध्यान में रखना है देखो जो हम लोग बात करते है noble prize की तो noble prize किसने establish क्या था देखो noble prize को establish क्या गया था Alfred noble के तुरू Alfred noble जो की dynamite के inventor थे आपको पता होगा जो mines होती है जो खदान होते है ना फोड़ने के लिए dynamite का इस्तमाल गया जाता है और basically इसी purpose से dynamite को बनाया गया था लेकिन बाद में bomb बनाने के लिए dynamite का use होने लगा तो Alfred noble कौन है? inventor है dynamite के इन्होंने यहाँ पर इस noble prize को establish किया था noble prize का जो सबसे पहला award है यह दिया गया था 1901 में noble prize अलगलग categories में दिये जाते हैं जैसे की physics, chemistry, medicine, literature, peace और economic sciences हुआ क्या कि अभी तक यह जो starting की categories नजार आ रही हैं यह सब के अंदर इस noble prize 2022 को दे दिया या था एनॉंस कर दिया या था economic science वाला बच्चा वा था now finally यहाँ पर इसको भी provide करवा दिया गया अब बहुत important बात बता रहा हूँ इसको बहुत कान खोल के सुनना है अराम से देखो यहाँ पर क्या बोला जाता है ना जब हम लोग बात कर दें noble prize की तो यहाँ पर ध्यानक ना physics, chemistry, medicine, literature और साधी साथ में economic science यानि कि इसमें मैंने जो है ना यह पांच प्रकार के noble prize लिख दिया है यह पांच के अंदर आपको peace वाला नजर आता है क्या नहीं, है ना noble prize for peace नजर नहीं आता है तो कहने का मतलब है noble peace prize को छोड़ कर जो यह बाकी बचे कुछे 5 prizes है ना इनकी ceremony कहां पर होती है ceremony मतलब जो भी यह prize वगरा दिया जाएगा जो भी award वगरा दिया जागा है यह जो ceremony होकी वो कहां पर होती है तो noble peace prize को छोड़ कर जो यह 5 prizes है इनकी ceremony होती है Sweden के अंदर जो stock home है वहाँ पर Sweden में stock home में होती है बाकी अब बचा peace prize तो noble peace prize की ceremony नहीं होती है क्या नहीं इसकी ceremony भी होती है वो कहां पर होती है वो होती है Norway की capital Oslo में कहां पर Norway की capital Oslo में ठीक बात हो गई इतनी बात दियानक होगे तो यह कुछ relevant चीज़े है दूसरा यहां पर दियानक ना कि यह जब ceremony होती है तो इसमें क्या-क्या दिया जाता है gold medal दिया जाता है gold medal के साथ-साथ यहां पर diploma और कुछ monetary award दिया जाता है एक और बहुत important बात वो यह है कि जब भी noble price दिया जाता है तो वो इनसान जीवी तोना चाहिए क्योंकि बहुत सरे awards ऐसे होते हैं जो कि after death दिया जाता है मृत्य होने के बाद भी उनको award दिया जाता है लेकिन noble price यहां पर after death नहीं दिया जाता है simple बात हो गई यह तो noble price को लेकर कुछ static point मैं आपको बता दिया है अब कुछ और चीज़े हैं जैसे अगर हम लोग इंडिया के टम में बात करें तो पहले भारती है कौन थे जिनको noble price मिला था तो पहले भारती है रबिना टैगोर जी रबिना टैगोर जी को यह noble price मिला था 1913 में 1913 में अब यह noble price जो है बिसिकली अलगलग field में दिया जाता है तो रबिना टैगोर जी को कौन से field में मिला था तो रबिना टैगोर जी को मिला था literature की field में कौन सी field में? literature की field में ठीक बात हो गई तो यहाँ पर आपका सकतो रबिना टैगोर जी बिसिकली यहाँ पर आपका सकतो इंडिया के पहले व्यक्ति थे और male भी थे जिनको यहाँ पर यह Nobel Prize मिला था सबसे पहली बार 1913 में अब पहली भारतिय महीला कौन सी है जिनको Nobel Prize मिला था तो पहली भारतिय महीला में आती है Mother Teresa जी ठीक है Mother Teresa अब यह बात ध्यानक ना Mother Teresa को यह Award दिया गया था कब 1979 में और Mother Teresa को यहाँ पर यह जो Award दिया गया था यह कौन सा Award था कौन से कैडिगरी वाला था यह था Nobel Peace Prize शान्ती वाला ठीक है न जो कि Norway की Capital Oslo में दिया जाता है बाकी जो बचे कुछे 5 है वो कौन से कहां पर दिया जाता है वो basically Sweden के अदर Stockholm में दिया जाता है तो यह बात है कुछ static data है जो कि आपको prelims में directly help करेगा क्योंकि 2008 में कुछ ऐसे questions पूछे गए थे आगया थे नव यही पर एक छोटा सा article आपको देखने को मिल जाता है Space Economy को लेकर बात करता है अंतरिक्ष की जो यहाँ पर आपको पता होगा कित्ती चर्चा हो रही है आज के टाइम पर बहुत सारे हमारी space agencies आ चुके है भारत के अंदर इज्रो है US का नासा यह सब बहुत सारी space agencies आपको देखने को मिलेंगी तो space economy धिरे धिरे बढ़ रही है लेकिन यहाँ पर आर्टिकल में हम लोग इंडिया की space economy के बारें बात करने वाले है तो बोला यह जा रहा है कि साल 2025 तक जो भारत की space economy है न वो लगबग 13 billion dollars तक पहुँचने वाली है भारत की economy 13 billion तक पहुँच जाएगी 2025 तक ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है यह सब बाते एक रिपोर्ट के थुरू बोली कही है जिस रिपोर्ट को EY ने अभी प्रिपेर किया था अभी के टाइम पर अगर हम लोग बात करें तो हम लोग दिरे दिरे ग्रो कर रहे हैं लेकिन 2020 में हमारी जो space economy है वो कितनी थी हमारी space economy 2020 के अंदर यह 2.1 billion dollars के आसपास थी जिसको हम लोग यहाँ पर ग्रो करेंगे काम करेंगे इसके उपर और आने वाले टाइम पर 2025 तक इसको 3.2 billion तक पहुँचाने वाले हैं ऐसा यहाँ पर mention किया जाता है वैसे यहाँ पर space economy टच कर सकती है 13 billion dollar तक लेकिन हमारा target है इसको हम लोग और तेजी से achieve करवाएं 3.2 billion dollar तक तो अराम से पहुच जाएंगे लेकिन हमारा target है हम 13 billion dollar तक इस space economy को ले कर जाएं क्योंकि हम लोग आज के टाइपर space sector में काफी सारी तरीके से काम कर रहे हैं बहुत सारी satellite services वगरा provide कर रहे हैं तो यह जो particular sector है हमारा वो बहुत तेजी से grow हो रहा है क्योंकि इजरो की एक खास बात है क्योंकि जब आप लोग देखोगे ना तो दुनिया भर में बहुत सारी अलग-लग countries यह अलग-लग space agencies हैं भारत का इजरो हो गया, USA का NASA हो गया, है ना जापान का अपने आप में जाकसा हो गया और उसकी आद में Russia का रॉसकोसमोस हो गया, मतलब ऐसे ही आपको यह सारी space agencies नजर आती है तो इन में से पताए, इजरो की किया खासियत है, इजरो की खासियत यहाँ पर यह है कि इजरो इन सभी space agencies के comparison में सस्ते दाम में satellite को launch कर देता है हम लोग बहुत सस्ते दाम में अपना काम कर देता है इन फैक्ट जो मंगलियान mission था, आपको पता होगा, वो भी हमने बहुत सस्ते दाम में launch कर दिया था यहाँ पर आप कर सकते हो, यह countries विश्वास नहीं कर रही थी, कि यहाँ, इजरो ने यह काम कर दिया है, इतने सस्ते दाम में Hollywood movies का जितना budget होता है न, उतने budget में mangaliaal mission को launch कर दिया जाता यह बात यहाँ पर आपको देखने को मिलती है तो इसकी चक्कर में बहुत सरी countries हम लोगों सेटलाइट वगरा launch भी करवाती है जिसकी वैसे इंडिया की जो capabilities है वो काफी बढ़ चुकी है और इंडिया का जो इजरो है इसने काफी grow किया है, हमारी space economy काफी तेजी से बढ़ चुकी है वो बात यहाँ पर बोला जा रहा है अब basically यहाँ पर private participation कोई बढ़ाया जा रहा है private agencies भी आ रही है, latest technology आ रही है इससे आने विले time पर इसको और boost मिलेगा तो हो सकता है कि हम लोग 13 billion dollar का जो space economy है वो touch कर जाएं, वो achieve कर जाएं 2025 तक समझ मैं आई बात, चलो, आगया आते हैं उसके बात अगले article पर next article आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा इसको आप लोग GS paper number 2 और GS paper number 3 से relate कर पाऊगे बात की जारी है जो पाकिस्तान है यह हिस्सा लेने वाला है शांगाई cooperation organization का जो anti-terror excise चल रहा है जो कि भारत इसको host कर रहा है इस excise की जो closing ceremony होने वाली है उस closing ceremony के अंदर पाकिस्तान हिस्सा लेने वाला है ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है तो पाकिस्तान को basically यहाँ पर invite किया यह closing ceremony में यानि 13 October को अभी 2 दिन बाद closing ceremony होने वाली है क्योंकि अभी एक अभ्यास चल रहा है और वो अभ्यास है anti-terror excise यानि कि आतंगवाद को खतम करने का अभ्यास चल रहा है कौन से body के अंदर चल ला है वो शांगाई corporation organization के अंदर चल ला है इस body के under में यहाँ पर यह पूरा का पूरा अभ्यास चल रहा है तो होता यहाँ पर यह है कि इसकी closing ceremony होगी इस अभ्यास को खतम किया जाएगा 13 October को तो 13 October को यहाँ पर जो पाकिस्तान है वो हिस्सा लेने वाला है यह यहाँ पर बात की जा रही है ऐसा यहाँ पर पिछले साल भी हुआ था पिछले साल पाकिस्तान इस particular ceremony को host कर रहा था तो इंडिया ने यहाँ पर विल्कुल last में हिस्सा लिया था है ना जो closing ceremony थी इंडिया ने last में उसमें हिस्सा लिया था वो बात यहाँ पर mention की जाती है ठीक बात हो गई तो इसमें कुछ भी खास नहीं है थोड़ा सा time रुख जाओ परसों यहाँ पर आर्टिकल वापस से news माने वाला है बस खाली इतना इसे ध्यान रखना और पाकिस्तान को invite इसलिए भी किया गया है ताकि हम लोग पाकिस्तान के साथ में बैट कर थोड़ा सा discussion कर सकें discussion case चीज को लेकर है कि जो terrorism है जो आतंगवाद है उससे कैसे लड़ा जा सकता है वो चीज़े हम लोग यहाँ पर discuss कर सकें और इंडिया ने भी यहाँ पर इसी प्रकार से मैंने आपको बता है न साल 2021 के अंदर participate किया था जब साल 2021 किस यानि पिछले साल पाकिस्तान इसको host कर रहा था इस बार इंडिया यहाँ पर इसको host कर रहा है तो ध्यान लखना शांगाई कोपरेशन और्गनाजेशन SEO के अंदर में ही क्या होता है joint anti-terror excise होती आतंगवाद को खतम करने का अभ्यास होता है अब ये बात क्लियर हो गई दूसरी important बात जो आपको इस particular article जे समझनी है वो यहाँ पर है SEO शांगाई cooperation organization exactly है क्या क्योंकि UPSC ने साल 2022 में अपकी बार के prelims में ही पूछ लिया था कि इंडिया क्या SEO का part है या नहीं है इस प्रकार का question आपको देखने को मिलेगा तो SEO basically एक permanent intergovernmental organization है यानि कि international level पर जो अलग-लग countries इस SEO की members हैं उनकी सरकारे आपस में मिलकर काम करती है यहाँ पर आप देखोगे इस particular body को बनाया गया था साल 2001 में SEO charter को sign किया गया था 2002 में SEO काम करना start कर दिया है साल 2003 से SEO Shanghai Corporation Organization के नाम से जाना जाता है लेकिन ये एक समय पहले SEO के नाम से नहीं जाना जाया करता था इसको Shanghai 5 के नाम से जाना जाया करता था मतलब आप देखोगे साल 2001 से पहली की अगर हम लोग बात करें तो इसको शांगाई कोपरेशन और्गनाजेशन के नाम से ना जानकर हम लोग शांगाई 5 के नाम से जानना करते थे तो शांगाई 5 के नाम से क्यों जानना करते थे क्योंकि इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ पांच देश हुआ करते थे और वो पाँच देश कौन कौन से हैं, वो है कज़क्स्तान, चाइना, कर्गिस्तान, रश्या, तज़किस्तान, यही यहाँ पर स्टार्टिंग में इसके पाँच मेंबर्स हुआ करते थे, लेकिन बाद में साल 2001 में इसमें उस्बैकिस्तान भी एड हो जाता है, तो हो गए 6, अब शांगई 5 वाला जो नाम है, इसका रखने से कोई मतलब बैठा नी, क्योंकि इसके अंदर है 6 मेंबर्स, तो इसका नाम बदल दिया गया, शांगई कोपरेशन और्गनाजेशन, यानि की SEO इसका नाम कर दिया गया, फिर बाद में ये ग्रूप ऐसी चलता रहा, फिर सा साल 2017 आता है, 2017 में इंडिया और पाकिस्तान दोनों ही इसके मेंबर बन जाते हैं, यानि 6 मेंबर पहले से ही थे, अब इंडिया पाकिस्तान इसके मेंबर बन गए, तो टोटल 8 हो गए, फिर उसकी बाद में पिछले साल 17 सितमबर 2021 में एनौसमेंट ये होता है कि इरान भी इ इरान भी बन जाएगा, तो इरान को बनने के लिए भी यहाँ पर बातचित की जाती है, इरान भी इसका एक मेंबर हो जाएगा, तो नो हो जाएंगे, है ना, अब S.E.O. को अब्जेक्टिव क्यादे को अब्जेक्टिव यह है कि आपस में, जो कंट्रीज है ना, ये अब्रिट करने का अपस में, काम करती है, मिलकर साथ में चलने का काम करती है, मेंबर्शिप की बात करें, तो आज की टाइम पर ये सारे मेंबर्स आपको S.E.O. के देखने को मलते हैं, कजक्स्तान, चाइना, कर्गिस्तान, रश्या, ताजगिस्तान, उस्बैकिστान, आड् पुकिस्तान और एरान दर उसका आद में structure की बात करें तो इसका head of state council होता है head of government council होता है council of minister of foreign affairs होते हैं और साधी साथ SEO का secretary धान रखना इसका headquarter कहाँ पर है इसका headquarter आपको बीजिंग में देखने को मिलेगा official language क्या है तो Russian और Chinese जो है इसकी official language use की जाती है समझ माई बात तो एक simple सी बात थी यहाँ पर कुछ भी ऐसा खास आपको मतलब रटने वाला ध्यान नहीं देखने को मिलेगी जो बाते मैं आपको बता हैं यह मैं आपको पढ़ाता रहता हूं regular basis पर यह बात आपके दिमाग में already बैठ गई होंगी हम लोग को खतम करना SEO के अंदर राइट जो है न यह basically यह भी एक permanent body देखने को मिलती है SEO कि जिसका काम है terrorism, extremism और separatism को रोकने इसको रोकने का इसको खतम करने का काम करती है इंडिया इसका member है तो इंडिया भी यहाँ पर काम करता है कि हम लोग जो terrorism बगरा है उसको रोके समझ माई इसके नाम से यहाँ पर यह बात आप लोग जान सकते हो, next article पर आते हैं, then उसका चलते हम लोग अपने editorial पर, तो editorial पर 3 important editorial है, दो हम लोग दाहिंदू का लेंगे, एक down to worth का लेंगे, जो की काफी अच्छे editorial है, details से discuss करेंगे, और सबसे पहला editorial, देखो, editorial discussion से पहले आपको ब यह UPSC ने साल 2018 में पूछा था, तो आप लोग आज का question attempt कर रहे होंगे, मतलब UPSC का previous year वाला means का question attempt कर रहे होंगे, question क्या बोलता है, despite the implementation of various programs for eradication of poverty, गरीबी को कम करने के लिए, इतने सारे programs लेकर आए गए हैं, आपको बताओगा, बहुत सारे, हजारों यहाँ पर आपको लग-लग नाम देखने को मिल जाएंगे, हजारों तो नहीं, फिर भी बहुत सारे नाम आपको देखने को मिल जाएंगे, programs आपको देखने को मिल जाएंगे, जो कि गरीबी को कम करने के लिए, जो कि हमारी सरकार चलाती है, लेकिन उसके बावजूद भी जो गरीबी है, वो फुल फॉर्म लिखना आपको वो मेंस वाला चैनल में लेगा 34,000 के आसपास लोग वहाँ पर जुड़ चुके हैं आंसर्स लिख रहे हैं आप भी अपने आंसर्स को लिखना लिखकर सम्मिट करना उससे फाइदा क्या होगा और देखो एक काम ये भी करना है आपको काम ये करना है कि सभी लोग कोशिच ये करो कि दो-दो आंसर्स को रिव्यू कर लें सभी लोग जब दो-दो आंसर्स को रिव्यू कर लेंगे तो इससे सभी के आंसर्स रिव्यू हो पाएंगे साथी साथ में आपको कुछ अच्छे points मिल पाएंगे अपने notes में add-on करने के लिए और साथी साथ में आप सामने वाले वक्ति के अगर कोई mistake होती है तो उसको आप लोग बता पाओगे कि हाँ यहाँ पर आपको एक improvement की आविशकता है clear हो गया? चलो start करते हैं आज के first editorial से देखो पहला देखो मेरा मेरा जो focus रहता है न वो है कि हमेशा exam के related content देनेगा और जो इस वज़ा से जो morning वाला वीडियो है दूसरा वीडियो जो आता है इस channel पर आप उस वाले वीडियो को एक बार जरूर से visit करना आप वहाँ पर देख पाओगे prelims के question का discussion मैं कर रहा हूँ आप लोग please जो साम वाला वीडियो है ना उसको एक बार जाकर visit करो शाम को 8 बजे भी आज जो वीडियो आएगा उसको भी देखा करो लगबग यहाँ पर 28 से 30 मिनिट का वीडियो है उसमें आपका कुछ नहीं जा रहा है ठीक है ना तो उससे आपको बहुत को जानने को मिलेगा कि कैसे question आ रहे हैं और कैसे question बन सकते हैं समझ मैं बात अब मैं बात कर रहा था एडिटोरल की तो सभी एडिटोरल पढ़ने बिल्कुल भी important नहीं होते हैं आपको सिर्फ important चीजे छाटनी है एक्जाम के लिए तो बहुत लंबे समय से काम करते करते अपर पहचान जाते हैं क्या काम का है क्या नहीं काम का है है तो इस वज़े से सबी चीज़ पर पढ़नी जरूरी नहीं है जो काम का है वो पढ़ो जैसे ये जो article है Indian presence को लेकर है ये एक बहुत अच्छा article है मैं आपको इस article में से देखो यहां पर बात की जा रही है, भारत के अंदर जो जेल नजर आते हैं ना, उन जेल के अंदर situation थोड़ी सी खराब हो चुकी है, वो खराब situation क्या है, उसके पीछे के कारण क्या है, उसका क्या solution हो सकता है, वो बाते आपको पता होनी चाहिए, इसके अलावा और ग्या कार से मिंस की preparation या फिर इसके त्यारी होती है, तो आर्टिकल में basically क्या बोला गया है, आर्टिकल में बोला गया कि हमारे भारत के अंदर जो जेल हैं, उनकी सिस्टम काफी खराब हो चुका है, अब कैसे खराब हुआ, आउस समझते हैं, देखो जब हम लोग इंडियन प्रि स्टाफ बहुत कम है, उन जेल सिस्टम को समालने के लिए, उसको regulate करने के लिए स्टाफ चाहिए है न, वो स्टाफ बहुत कम है, प्लस जितने भी जेल चल रहे हैं, उनको funding भी चाहिए होती है, पैसा आएगा properly, उसके बाद यहाँ पर पुरा जेल सिस्टम काम करेगा, चाह कभी इतनी सारी हिंसा हो जाती है, आपस में भिढ़ जाते हैं लोग, तो ये कुछ चीजे, ये कुछ प्रॉब्लम्स आज के टाइम पर इंडिया के जेलों में नजर आ रहे हैं, ये तो मैं आपको उपर उपर से बताया, अब असली कहानी स्टार्ट होगी आगे से, देखो एक है हमारे पास में स्टाटिस्टिक्स, प्रिजन स्टाटिक्स इंडिया दोहजार सोला, दोहजार सोला के इस वाले डेटा के अकॉर्डिंग, अगर हम लोग बात करें, इस डेटा को पब्लिश किया या था, नैशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो के दुरू साल इन्होंने यहाँ पर यह बोला कि भारत के अंदर जो कैदी है ना, उनकी संख्या लगातार इंक्रीज हो रही है, और सबसे इंपोर्डेंट बात, जो भी कैदी बढ़ रहे हैं, वो अंडर ट्रायल वाली पॉपुलेशन वाले कैदी देखने को मिलेंगे, वेरी वेरी इन्डिया के अंदर जो अंडर ट्रायल वाली पॉपुलेशन है, अंडर ट्रायल मतलब अभी मुझरिम साबित नहीं हुआ हैं, अभी उनके उपर ट्रायल चला है बस खाली, तो ये वाली संख्या बहुत ज़ादा है, in fact भारत के अंदर अंडर ट्रायल वाले कैदी इतने जादा हैं कि इस पर्डिकुलर डेटा में हम लोग दुनिया में टॉप करता हैं, दुनिया में भारत से जादा अंडर ट्राइल वाले कैदी किसी देश में नहीं है इन फैक्ट जितने भी कैदी आपको देखने को मिलते हैं मतब जितने भी कैदी हो गए भारत के अंदर, उसमें से आदे से जादा अंडर ट्राइल वाले हैं इनको कस्टडी में ने रखा है ये बात यहाँ पर देखने को मिलती है जो कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जिनके उपर अभी यहाँ पर पूरा मामला आ है मतलब आपका सकते हो कि केस साबीत नहीं हुआ है लेकिन वो उनके उपर यहाँ पर केस वगरा चल रहा है अंडर ट्राइल वो प्रिजनर्स देखने को मलता है इनफाक्ट 2016 की जो रिपोर्ट इसनों ने हाईलाइट किया कि साल 2000 के अंद तक लगबग 4,33,000 जो लोग हैं वो कहीना कहीं जेल के अंदर नजर आ रहे थे आप इमेजन करो साड़े चार लाग के आसपास इमेजन कर लेता है साड़े चार लाग के आसपास लोग जेल में थे 2016 के अंद तक अभी यह नंबर बढ़ चुका होगा लेकिन आप यह देखो कि साड़े चार लाग में से 68% अंडर ट्रायल ही थे जिनके उपर ट्रायल बेसिकली चल रहा है मुझरिम साबित नहीं हुए वो 68% लोग वो ही थे यह इसी वैसे बोला कि आदे से जादा लोग अंडर ट्रायल वाली पॉपुलेशन आपको देखने को मिल लिए अंडर ट्रायल वाली प्रिजन पॉपुलेशन देखने को मिल रही है भारत के अंदर में जिनका केस अभी यहाँ पर सुनना है अच्छा एक चीज यहाँ पर यह निकल का रहाती है प्रॉपरली यहापर उसको लीगल एड नहीं मिल पा रही है प्रॉपरली उसको सुनवाई नहीं हो पा रही है केस की वो उस समय पर भी आपका सकतो जेल के अंदर पड़ा हुआ है देन दूसरा यहापर सिचुवेशन आता है प्रिवे ripple हेल्ड अंडर prevention detention prevention detention आपको बता होगा यह वाले केसिस भी बहुत ज़्यादे आ रहे है कि हमें किसी के उपर शक है और वो व्यक्ति हमारे कांटरी के लिए खत्रा साबित हो सकता है हमारी country की security, integrity के लिए खत्रता भी दो सकता है हमने क्या क्या उससे पहले उसको custody में ले लिया तो ये वाले cases भी ना बहुत तेजी से increase हो रहे हैं prevention, detention वाले cases जम्मो और कश्मीर के अंदर बहुत तेजी से increase होते वे नजर आए in fact आप देखोगे साल 2015 में 90 लोगों को custody में लिया गया था prevention, detention के माध्यम से लेकिन साल 2016 में ये नंबर बढ़ गया 300% से बढ़ कर ये नंबर 431 हो गया 431 लोगों के ओपर यहां पर शक था जिसकी वेसे हम लोगों ने उनको arrest कर लिया है ना custody में लिया basically तो ये आपको prevention, detention भी देखने को मिलेगा इसकी वेसे भी jail के अंदर जो situation है वो काफी खराब हो रही है एक reason और है आप देखोगे लोगों को ना आज के time पर knowledge थोड़ी सी कम है जैसे हम लोग CRPC की बात करें code of criminal procedure की बात करें इसका जो section 436A है इसके बारे में इतनी जागरुकता है नहीं लोगों के अंदर अब जागरुकता है नहीं तो जो लोग eligible है क्योंकि काफी सरे लोग eligible होते हैं उनको पता है कि हाँ भई मैं छूट सकता हूं है ना मुझे release किया जा सकता है मैं eligible हो चुका हूं तो उनको यहाँ पर इसके बारे में already पता नहीं है उनको उसके बारे में जानकारी नहीं है इतनी जारुकता है नहीं लोगों के अंदर यह यहाँ पर बोला जा रहा है क्योंकि बहुत सरे prisoners होते हैं जो eligible हो जाते हैं कि भाया अब मुझे यहाँ पर मेरा time हो चुका है मुझे release होना है है ना इतना time period मैंने पूरा कर लिया है अब मुझे छोड़ देना चाहिए लेकिन लोग यहाँ पर ध्याँ दे नहीं रहे वो यहाँ पर जाल में पड़े वे हैं उनको भी कुछ जानकारी है नहीं तो उसकी वेसे भी आप देखोगे जो situation है जेलों की वो काफी खराब हो रही है इतनी बात समझ भाई आप देखोगे साल 2016 का ही एक data दिया आया है साल 2016 में लगबग 1600 के आसपास जो under trial है न यह eligible हो चुके थे इनको release करना था इनको जेल से छोड़ना था 1600 लोगों को लेकिन कितनों को छोड़ा गया केवल 929 को छोड़ा गया बाकी लोगको भई होशी नहीं है उनको यहाँ पर इसके बारे में जागरुखता ही नहीं है कि हँआ भई मुझे भी release करना है बाकी स्टाफ जो काम है वो अपना आपका सकते हों कि इतना ध्यान देही नी रहा है जिसकी वज़े से जेलों के अंदर जो संख्या है कैदियों कि वो increase होती रही तो पहली दिक्कत तो आपको जेल के अंदर ये देखने को मिलेगी दूसरी दिक्कत क्या है unnatural death in prison जेलों के अंदर unnaturally जो death है न वो भी increase होई है number of unnatural death 2015-16 को compare करोगे तो 2015 में 115 के आसपास मृत्य हुई थी और 2016 में 231 हो गई है तो unnatural death increase होई है suicide भी यहाँ पर increase होते वे नज़र आए लोगों ने आत्म हत्या भी करी है जेल के अंदर जो कैदी है इसके अंदर 28% से बड़ोतरी देखने को मिली है 2015 में लगबग यहाँ पर 77 के आसपास suicide थी 2016 में 102 के आसपास यह suicide हो चुकी है आज के टाइम पर और ज़दा बढ़ चुकी होगी लेकिन यहाँ पर थोड़ा सब पूरा नवले लेटा compare किया जा रहा है यहाँ पर बात की जाती है lack of mental health professional एक और दिक्कत बहुत बड़ी है कि बहुत सरे लोग mental problem से गुजर रहे हैं इन जेल के अंदर लेकिन अब उनको देखने के लिए एक mental health professional होना चाहिए लेकिन उनकी भी बहुत ज़ादा कमी है इनफेक्ट यहाँ पर आप कह सकते हो कि केवल आप कह सकते हो कि लगबग 21,650 जो कैदी है ना 21,650 कैदी के उपर मतलब इनके लिए केवल एक mental health professional को रखा गया है तो आप imagine कर सकतो mental health professionals बहुत ज़ादा कम available हैं इन कैदीों के हिसाब से जिसकी वज़ा से जो mental illness से केदीों में वो बढ़ रहा है और NCRB नहीं यहाँ पर खुद एक data दिया था जिसने में यहाँ पर यह बताया गया कि लगबग 6000 के आसपा जो individuals हैं 2016 के अंदर यह जेल में जो लोग थे ना इसमें इसमें 6000 लोग mentally problem से face कर रहे थे mental problem से गुजर रहे थे लेकिन यहाँ पर mental health professionals की काफी बड़ी कमी होने की वज़ा से उनको ठीक नहीं किया गया यह बात आपको समझ माई दन उसकी बाद में एक और सबसे बड़ी दिक्कत जेल के अंदर देखने को मिल रही है prison act 1894 और prison act 1900 के according अगर हम लोग बात करें तो क्या होना चाहिए हर एक जेल के अंदर में एक welfare officer होना चाहिए एक law officer होना चाहिए लेकिन इन officer का recruitment अभी भी pending पड़ा है जेल के अंदर यह वाले officers आपको नहीं देखने को मिलेंगे जो कि जेल के system को सुधार सकें है ना जो सुधारने का काम के लिए officer को रखना चाहिए था वो ही officer गायाब है क्योंकि यहाँ पर उनका recruitment नहीं हुआ यह कुछ यहाँ पर problems नज़रा रही है जेल में अब इन problems को ठीक करने के लिए क्या होता है कुछ reforms लेकर आया जाता है मतलब reforms की मांग की जाती है recommendation दिया जाता है आपको बताओगा ऐसी police reforms की recommendation भी आये थे कि यहाँ यह हमें कुछ बदलाब करने चाहिए वैसी jail के अंदर भी कुछ बदलाब करने चाहिए इसको लेकर एक reform आया था हुआ कैसे यह सब मैं आपको समझाता हूँ सुप्रीम कोड ने क्या गया एक committee को appoint कया justice अमित्वार रॉय retired committee यहाँ पर बनती है मतलब यह अमित्वार रॉय साब retired थे तो यहाँ पर इनके नाम पर committee को बनाया गया और इस committee को बनाने के बाद में इस committee ने इस पूरे मुद्दे को देखा और इन्होंने अपनी recommendation दी कि हमें क्या क्या करना चाहिए jail के अंदर सुधार करने के लिए सबसे पहली बात जो यह भीड बर रही है jail के अंदर इस भीड को control करने के लिए क्या करना चाहिए speed trial के उपर काम करना चाहिए speed trial का मतलब समझ रहे हो यानि कि जितने भी cases आज के टाइम पर है under trial में लोग यहाँ पर फसेव हैं उनका जो trial है वो जल्दे लिए खतम करो बाई जल्दे लिए case सुनवाई करो है ना जल्दे लिए case सुनवाई करके आप उनको release करो तो jail के अंदर से भीड थोड़ी खतम होगी दूसरा यहाँ पर उनने बोला lawyer to prisoner ratio जितने भी कैदी है देखो यहाँ पर होता क्या है न यह जो committee यह बोलती है कि हर 30 कैदियों के लिए एक lawyer तो होना चाहिए हर 30 कैदियों के लिए एक वकील होना चाहिए लेकिन आज के टाइम पर यह situation बिल्कुल भी available नहीं है तो हर 30 कैदियों के लिए जब एक वकील होगा तो यहाँ पर यह situation थोड़ी सुधरती आएगी और यहाँ पर यह population कम हो पाएगी क्योंकि वकील वो case को जलदी निप्टा पाएगा फिर आती है बात special code की यहाँ भी बोला गया कि भाईया एक special fast track code बनाओ जहाँ पर छोटे छोटे जो offenses है ना वो छोटे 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 offenses यहीं पर देख लिए जाए छोटे छोटे जो भी problem आ रही है छोटे छोटे जो case निकल कर आ रहे है वो यहाँ पर तेजी से निप्टा दिये जाए इसके लिए fast track code बनने चाहिए यह बात यहाँ पर reform के तोर पर बताई गई तो यह तो थी situation किसके लिए कि भाया जब भीड बढ़ रही है तो उसके लिए यह करना चाहिए बाकी जो कैदी देखने को मिलते हैं उन कैदी के लिए क्या क्या करना चाहिए क्या मैं बोला गया है कि दोखो जितने भी prisoner आपको नजर आते हैं ना इनको एक free phone call देना चाहिए एक free phone call प्रोवाइड करवाएँ ताकि यहाँ पर अपने family members के साथ में बातचीत करते रहें हर week में बातचीत करते रहें एक connectivity यहाँ पर इनकी family members के साथ में बनी रहे आप legal aid प्रोवाइड करवाओ हैना इनको यहाँ पर चीजों को बारे बताओ laws के बारे में सिखाओ education प्रोवाइड करवाओ यह बात रखी गई है फिर उसके आद में जो भी jail के अंदर vacancies खाली है उन vacancies को पूरा करो हैना जो food है एक अच्छा food प्रोवाइड करवाओ ताकि यहाँ पर इनका health के उपर भी ध्यान रखा जा सके mental health को यहाँ पर हम लोग tackle कर सके तो यह काम यहाँ पर as a reform करे जा सकते हैं ऐसा आप लोग कह सकते हो तो यह problems आज के time पर jail के अंदर देखने को मिलती हैं कैसे resolve कर सकते हैं वो मैं आपको बताया तो एक अच्छा article था सारे relevant points आपको PDF में मिल जाएंगे देखो एक काम करना जब PDF को डाउलोड करना तो करने के साथ एक और एप को डाउलोड करना है जिसका नाम है Adobe Acrobat जब आप लोग यह वाला एप डाउलोड करोगे तो इस एप के में क्या होगा आपको इस प्रकार से सारे symbols नज़र आएंगे इस symbol पर tap करोगे तो इस सारे information आपको दिखनी start हो जाएगी next editorial पर आते हैं still no relief for the malnourished देखो यहाँ पर मध्यप्रदेश की बात की जारी यह state of play है यानि कि एक particular राज्य की बात की जाती है मध्यप्रदेश आज के टाइम पर एक problem से गुजर रहा है मध्यप्रदेश के अंदर लेकिन यहाँ पर मध्यप्रदेश की चर्चा नहीं करूँगा मध्यप्रदेश के साथ साथ मैं आपको पूरा overall इंडिया की बारें बताने वालों इंडिया के अंदर आखरकार क्या situation है मालनुट्रिशन की उसके बारें बताने वालों क्योंकि हैं पर आपसे जो question बनेगा वो all इंडिया लेवल पर बनेगा ठीक है ना इस वज़ए से मैं आपको थोड़ा सा एक wider data प्रोवेड करवारा हूँ आपके काम का data प्रोवेड करवारा हूँ एक्जाम के लिए नव बात आती है मालनुट्रिशन की तो ध्यान दकना इन सारे points को अपने पास में लिख लेना एक अच्छा point है इसका उप्योग भी हम लोग कोई ऐसे एक अंदर topic आता है या GS paper number 4 ethics में आता है या GS paper number 2 में आता है बच्चों के health के मामले में यानि कि भारत में बच्चों की health जादा अच्छी है नहीं क्यों नहीं है क्योंकि उस समय पर लगबख 189.2 million undernourished people भारत में रह रहे थे भारत में इतने लोग थे जो कि यहाँ पर 189.2 million यह लोग undernourished थे जिनको अच्छा खाना नहीं मिला था कोपोशल के शिकार बने पड़े थे शरीर बहुत ज़दा कमजोर था और इन लोगों में से जादतर महिलाए और बच्चे ही पीड़ित थे महिलाए और बच्चे यहाँ पर इस malnutrition से सबसादा सफर करते हैं फिर उसके बाद में अगर हम लोग सरकारी data के according बात करें तो साल 2015-16 को देखोगे न तो साल 2015-16 में 22.9% के आसपास जो महिलाए हैं जेनकी उमर 15 से लेकर 30 के आसपास है वो कहीना कई underweight हैं यानि कि उनका वज़ें जितना होना चाहिए उतना है नहीं उससे काफी कम है क्योंकि उनको एक अच्छा खाना मिलने ही पाया ऐसे ही यहाँ पर आपको बच्चों के साथ में देखने को मिलेगा तो सरकारी डेटा के according यहाँ पर मैंने आपको यह सारी बाते बताई है फिर उसके बाद में एक report आता है देखो सारी sources यहाँ पर बताए गए government data एक report यह बोलती है तो यह आपका answer काफी authentic हो जाता है जब हम लोग बात करते है State of Food Security and Nutrition in the world 2020 की report के बारे में तो इस 2020 की report ने यह बताया कि साल 2016 में लगबख 51.4% women थी जो की reproductive age में थी और वो women कहीं नकी एनिमिया से सफर कर रही थी या फिर आप कह सकते हो भारत में हर दूसरी women को यहाँ पर एनिमिया है एनिमिया क्या है एनिमिया के अंदर जो blood level है वो काफी कम हो जाता है blood की कम ही देखने को मिलेगी iron की काफी कम ही देखने को मिलेगी तो यह जो particular एनिमिया है यह problem बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है महिलाओ के अंदर में ठीक है न? और महिलाई सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम कौन कौन सी सफर कर रही है वो है अंडर न्यूटिरिशन और एनिमिया और ऐसे यहाँ पर बच्चे है देखो लगबग 60 मिलियन के आसपास 60 मिलियन के आसपास जो बच्चे है न वो इंडिया के अंदर अंडर वेट है यानि कि उनका वजन जितना होना चाहिए तो उतना है निए उससे काफी कम है 45% बच्चे स्टंटेड है 20% बच्चे वेस्टेड है यानि कि मैं आपको बताओ देखो इसका मतलब क्या होता है बच्चे की उम्रे के साब से उसका वेट कम होना बच्चे के उम्र के हिसाब से उसका वजन कम होना तो इस particular situation से यहाँ पर यह बच्चे गुजर रहे हैं 57% ऐसे बच्चे हैं जिनके अंदर vitamin A के कमी है 75% ऐसे हैं जो कि anemia के हैं जिनके body में blood काफी कम है, iron की काफी बड़ी कमी है और malnutrition की वज़ा से यह सब कुछ हो रहा है यह साबी चीज़े कैसे होंगी जब एक अच्चा खाना नहीं मिलेगा, तभी weight नहीं बड़ेगा अच्चा खाना नहीं मिलेगा, height नहीं बड़ेगी यह बात आपको समझ भाई फिर उसके बात में यहाँ पर बोला गया यह जो malnutrition का prevalence है यह जो आपको बढ़ता हुआ malnutrition नजर आ रहा है भारत के अंदर में यह पिछले कुछ समय में, पिछले 10 सालों में थोड़ा सा कम हुआ है सपोज यहाँ पर 2005-2006 के अंदर situation अलग थी लेकिन 2016-2017 में situation थोड़ी से अलग हो चुकी है यानि थोड़ा सा improvement यहाँ पर नजर आया है ऐसा यहाँ पर बोला गया, लेकिन थोड़ा सा improvement नजर आया है बच्चे अभी भी हाँ पर इस child stunted, wasted, vitamin deficiency, एनेमिया इसे सफर कर रहे है महिला भी सफर कर रहे है, लेकिन थोड़ा सा सुधार आया है सुधार कैसे आया, क्योंकि सरकार ने बहुत सारे कदम उठाए है malnutrition को tackle करने के लिए, बहुत सारे अलग-लग steps उठाए है वो steps कौन कौन से है, पहला है portion अभ्यान portion अभ्यान 2017 में लेकर आया गया था जहां पर हमारा focus यह था कि हम लोग इंडिया को malnutrition free बना देंगे कूपोशल free बना देंगे तो ये बात ध्यान रखना कि portion अभ्यान को implement करने वाली कौन सी body है वो है ministry of women and child development दन्रूस के बाद में दूसरा यहां पर तरीका है दूसरा मेजर है वो है integrated child development services integrated child development services को launch क्या गया था 2nd October 1975 में ये दुनिया का सबसे बड़ा ऐसा प्रोग्राम था जो कि बच्चों की care को लेकर बात करता है फिर उसके बाद में आप देखोगे मातेतर्व सहयोग योजना यहां पर बेसिकली लेकर आया गया एक scheme थी जिसको 2010 में launch क्या गया था इसको भी ministry of women and child development implement करती है ये एक centrally sponsored scheme है यानि हमारे केंसर का राजसरकार मिलकर यहां पर पैसा खरशती है इसको launch क्या गया था pregnant और lactating women के लिए जो यहां पर pregnant महिला है या फिर ऐसी महिला है जो कि अपने बच्चे को दूद पिला रही है उनकी health को improve करने के लिए उनका nutrition status को improve करने के लिए इसको launch क्या गया था फिर एक और कदम उठाया गया वो है प्रधान मंत्री मातरूबंधना योजना यह भी बेसिकली एक centrally sponsored scheme नजर आती है केंसरकार राजसरकार मिलकर पैसा खर्चती है 2017 में इसको launch के गया था यहां भी बूला गया था 6000 रूपे डारेक्टली यहां पर transfer किये जाएंगे जो pregnant women होंगी या lactating mother होंगी उनके account के अंदर में तो इस particular योजना को लेकर आया गया ताकि यहां पर जो situation वो काफी improve हो पाए midday meal scheme को लेकर आया गया midday meal scheme आपको पता होगा school के अंदर बच्चों को एक तरीके से खाना provide करवाया जाता है इस particular scheme के अंदर में तो यह कुछ कदम उठाए गए है malnutrition को tackle करने के लिए जिसकी वजासे थोड़ा सा malnutrition कम हुआ है थोड़ा सा जितना हम सोच रहते हैं उतना नहीं कम हुआ है लेकिन थोड़ा सा यहां पर आप कह सकते हो कि इसके अंदर decline देखने को मिला है ऐसा आप कह सकते हो समझ में यहीं बात तो यह जो data है यह बहुत relevant है यह data सारा का सारा काम का है है ना और आपने देखा इसका importance कितना ज़ादा है exam में आप लोग directly यहां पर इसका use कर सकते हो now next article पर यानि next editorial पर आता है now अगला editorial हम लोग ने down to earth का लिया है क्योंकि down to earth भी बहुत अच्छा source है मतलब आप कह सकते हो हर साल down to earth से भी question फस जाता है तो इस particular editorial ने बात की गई है green steel के बारे में green steel क्या है इंडिया यहां पर कैसे अपने steel वाले sector को decarbonize कर सकता है वो बात यहां पर की जारी है बहुत अच्छा article है details हम लोग यहां पर सारी बाते समझने वाले है देखो इस वाले article को वैसे आप लोग GSP1 No.2 से relate कर पाऊगे syllabus के अंदर topic है government policies interventions का साथी साथ GSP1 No.3 के अंदर environment का topic नज़राता है तो context यहां पर यह है clean steel sector हमारे इंडिया के अंदर में यह थोड़ा सा important बन चुका है क्योंकि steel को हम लोग बनाते हैं तो steel को बनाने में बहुत सरा प्रदूशल होता है तो इस प्रदूशल को रोकना होगा क्योंकि भारत ने अल्रेड़ी बहुत सारी promise कर रखे हैं अलग-लग दुनिया के अंदर में क्या हम लोग यहाँ पर emission को कम करेंगे तो steel sector से भी emission को कम करना है obvious सी बात है अभी steel में बनाने में इसमें बहुत सरा प्रदूशल होता है इस वह से steel बोलता है अब प्रदूशल यहाँ पर खतम कर दिया जाएगा बिना प्रदूशल करे steel को बनाएंगे तो वह green steel के लाएगा simple सी बात है तो जो green steel है ना यह अपने आप में ही यहाँ पर बहुत relevant होने वाला है भारत को काफी कुछ यह achieve कर पाएगा तो आते हैं major topic के ओपर exactly what is green steel green steel basically यहाँ पर steel की manufacturing है यानि steel को हम लोग जब बना रहे होंगे तो उस बनावटे के दोरान उस process के दोरान जब कोई भी production नहीं होगा जब कोई भी pollution नहीं होगा तो उसको हम लोग green steel बोलता है है ना तो green steel वैसे steel कैसे बनता है कोई लव गयरा जलाकर हम लोग यहाँ पर emission काफी ज़दा करता है जिससे greenhouse gas emission बहुत ज़दा होता है तो इससे pollution बहुत ज़दा होता है लेकिन green steel में क्या होगा हम लोग hydrogen का अस्तमाल करेंगे hydrogen का अस्तमाल करेंगे coal gasification का अस्तमाल करेंगे electricity का अस्तमाल करेंगे पुराने वाले तरीके में कोईले वाले जो fire plant होते ना उसका इस्तमाल के जाता है तो उससे बहुत भरपूर मातरा में कोईला जलाया जाता है तो उससे pollution निकलता है तो वो method ना यूपियोग करके hydrogen, coal, gasification या बिजली का इस्तमाल करके हम लोग क्या कर सकते हैं हम लोग यहाँ पर इस स्टील को बना सकते हैं, इससे pollution होगा लेकिन बहुत कम होगा इससे हम लोग इसको इसी वज़ा से green steel के नाम से जानते हैं ठीक बात हो गई? आगे आता है दो को यहाँ पर बोला गया जिस hydrogen का हम लोग इस्तमाल करेंगे steel को बनाने में वो blue hydrogen होगा, green hydrogen होगा क्योंकि hydrogen को भी हम लोग पानी के अंदर electrolysis करके बनाते हैं और पानी के अंदर electrolysis कैसे किया जाएगा बिजली के मदद से और अगर जब कोईले से बिजली बनेगी तो मतलब pollution हो रहा है तो वो basically कहीं न कहीं मतलब उठा ही नहीं कि भाया ये pollution free steel है क्योंकि एक तरफ तो क्वेला जली रहा है न तो उसकी वैसे hydrogen का इस्तमाल कर सकते हैं hydrogen के अंदर हम लोग electricity का इस्तमाल करेंगे लेकिन ऐसी बिजली जो की renewable energy से बनी हो याने कि हमारे solar energy हो गई, wind energy हो गई उस electricity बनी उस electricity से हम लोगों ने hydrogen बनाया है ना तो इसमें कहीं pollution नहीं हुआ क्योंकि electricity को हम लोगों ने renewable तरीके से बनाया हुआ तो उससे कोई pollution नहीं हुआ hydrogen मिल गया फिर hydrogen का इस्तमाल करके हम steel बना लेंगे तो उससे कोई pollution नहीं हुआ तो आई हूप आप लोग याँ पर समझ रहोंगे कि आखरेकार green steel है क्या अब green steel को बनाने का जो process है ways of production उसके बारें बात करते हैं देखो अलग-लग तरीके हो सकते हैं मैं आपको बता दिया carbon hydrogen वगर का इंपोर्टेंस क्या होगा इसका पहली बात steel industry का इंपोर्टेंस भारत के लिए क्या ये समझो steel के उपर इतना जोर क्यों दिया जा रहा है क्योंकि steel industry अपने आप में भारत के लिए बहुत बड़ी इंडस्ट्री है steel industry एक largest industrial sector है हमारे लिए ऐसाब कह सकते हो और current time पर आज के time पर आप देखोगे तो obviously बात एक बहुत बड़ा sector है तो steel को बनाने के लिए बहुत सारा pollution होता है तो इस वज़े से वो pollution हमें कम भी करना है क्योंकि हम लोग पहले भी कसम खा चुके हैं बहुत सारे अलग-लग international level पर conference of parties की meeting होई थी वहाँ पर हम लोग ने target ये रखा है 2070 तक हम लोग net zero carbon emission की तरफ बढ़ेंगे pollution को पूरी तरह से खतम कर देंगे लेकिन current time पर हो क्या रहा है situation जो है न इसको achieve करने के लिए जो हमने goal decide क्या है उसको achieve करने के लिए करना क्या होगा pollution obvious से बाते कम करना होगा तो उसको कम कैसे किया जा सकता है हम लोग steel के अंदर जो कोईले को जलाया जा रहा है कोईले को जला कर steel बनाई जा रही है उस चीज़ को हम लोग रोक कर वहाँ पर renewable energy का इस्तमाल कर सकते हैं समझ माई बत तो situation आज के टेंपर थोड़ी सी challenging है हमारी steel सेक्टर में सबसे बड़ा challenge यही है कि देखो जो green steel manufacturing है न यह थोड़ा से expensive process हो जाएगा करने के तो हम लोग green steel को बना लें देखो एक तरफ जो आज steel बन नहीं है कोईला जलाकर बन नहीं है बहुत असान तरीका है उसमें इतना खर्चा नहीं है लेकिन जब green steel को बनाना होगा तो उसके लिए हमें hydrogen चाहिए hydrogen को बनाने के लिए electrolysis का process चाहिए और उस electrolysis के लिए electricity चाहिए और वो electricity renewable energy से बननी चाहिए तो यहाँ पर थोड़ा सा process expensive हो जाएका थोड़ा ज़्यादा पैसा लगने लगेगा तो यह कहीं लगी एक challenge नज़राता है अब बात आती है यहाँ पर hydrogen के प्रकार की hydrogen के आपको पता होगा अलग-लग प्रकार है green hydrogen, brown hydrogen green hydrogen वो होता है देखो जब हम लोग एक बिजली से बना रहे होता है लेकिन वो बिजली solar energy से solar energy होती है या wind energy होती है brown hydrogen basically यहाँ पर आप कर सकते हो जब कोईले ज़ला कर बनाया जाता है तो मतलब एक तरीके से pollution हो रहा है blue hydrogen में आप कर सकते हो pollution होता तो है लेकिन उस pollution को capture कर लिया जाता है अब हम लोग बात करते हैं यह जो steel का status है भारत के अंदर जो steel का production होता है इसका status exactly क्या है देखो इंडिया दुनिया में second largest producer है कच्चे steel को बनाने में second largest producer पर आते हैं हम लोग सबसादा कच्चे steel को बनाते हैं और साल 2021-22 के अंदर हम लोगों ने 120 million ton के आसपास कच्चा steel बनाया था reserves की अगर हम लोग बात करें तो लगबग 80% से ज़ादा जो हमारे देश का steel का reserve है steel के जो भंडार है वो कहां कहां पर सबसे ज़ादा देखने को मिलते हैं यह कुछ ऐसे areas आपको नजर आते हैं जहां पर सबसादा steel का production होता है तो steel production के मामले में 12 second number पर है consumption के मामले में बात करें तो consumption के मामले में भी हम लोग second number पर हैं क्योंकि हम लोग काफी सारा produce करने के बाद में consume भी करते हैं फर्स नंबर कार जो consumer है वो है चाइना चाइना भी बहुत सारा steel का consumption करता है तो अब यहाँ पर way forward क्या है क्या कर सकते हैं हम लोग कर यह सकते हैं कि cost effective technologies को adopt कर सकते हैं कुछ ऐसे technologies को adopt करो जिसमें ज़्यादा खर्चा भी ना हो और उससे ज़्यादा pollution भी ना हो और हम लोग steel को बना भी पाएं ठीक बात हो गई देखो steel को जब बनाते हैं तो इसमें से बहुत सारा अलग-अलग pollution निकलता है जैसे carbon monoxide, carbon dioxide, oxide of sulfur, oxide of nitrogen, PM 2.5, waste water, hazardous waste, solid waste यह सारा waste, यह सारा कूड़ा करकर यहाँ पर steel से निकलता है जब हम लोग steel का production करते हैं तो आपको एक ऐसी technology बनानी होगी air filter, water filter का इस्तमाल कर सकते हो जिससे हम लोग emission को, हम लोग pollution को कम से कम कर सके हैं यह बात यहाँ पर रखी जा रही है समझ माई बात तो आप देखोगे, यह editorial काफी relevant था क्योंकि इसको लेकर UPSC ने अलेड़ी पहले भी question पूछा है साल 2014 में आप देखोगे question पूछा था question क्या था which of the following are some important pollutants released by steel industry in India इन में से, नीचे option में जो दिये गए है pollutants इन में से कौँ सा pollutant है, जब हम लोग steel को बनाते हैं तो release होता है oxide of sulfur, nitrogen, carbon monoxide, carbon dioxide इसका correct answer क्या है, correct answer D देखने को मिलेगा यह सारी चीज़े release होती है, क्योंकि मैंना भी आपको बताया है ना, अभी मैंना आपको दिखाया, इसमें carbon monoxide, carbon dioxide then oxide of sulfur, oxide of nitrogen, यह सारी चीज़े release होती है समझ मैं ही बात, तो यह यहाँ पर ध्यानवर रखना, यह data मैं आपको telegram पर provide कर वादूँगा, please वहाँ से download कर लेजिएगा, क्योंकि important है आगे आते हैं, आज की vocabularies को देखते हैं, आज की vocab क्या क्या है पहला vocab है, throng, throng मतलब भी लगाना, then आता है lex, lex मतलब ला परवा, then anxious, anxious मतलब चिंतित, then geo party, geo party मतलब खत्रा, then forgo, forgo मतलब त्यागना या do without ठीक है ना, तो यह कुछ important editorals थे, तो हमारा editorial भी हो गया, कुछ छोटे questions हम लोग ने लिये थे बाकी कल वाला मैंने एक picture आप से बोला था, आज discuss करूँगा, यार मेरे गले में दर्दो ने लगाए, मैं discuss करता हूँ, आप लोगों से कल, ठीक है ना, आज भी वीडियो थोड़ा सा late हो चुका है, मुझे देखो, दिखका दिये यह है कि आज कल newspaper थोड़ा सा late आ रहा है, पहले तीन बजाता था, आप चार बजा रहा है, तो एक घंटे का difference है, पहले इस वैसे जल्दी अप्लोड हो जाया करता था, थोड़ा सा difference नजार आ रहा है, है ना, वैसे कोई बात नहीं, मैं इस problem का solution में निकाल लूगा, don't worry, लेकिन ये आज का session था, और अब हम लोग tutorial बगरा, सब कुछ, एक बात ध्यान में रखना, वो ये है कि, शाम वाले वीडियो जरूर से जाकर एक बार आप लोग देख लेना, क्योंकि शाम वाले वीडियो में आपको बहुत ज़्यादा help मिलने वाली है, ठीक है ना, इसके साथ में करते हैं, हम लोग अपने lecture को पाय है, When I Stay, Thank You and Jai Hind, एक बात और, जो मैं आप से बोला था ना, पिच्चर व्ला जो आर्टिकल है, पिच्चर वला आर्टिकल आपके साथ में डिस्कस करूँ गा, वो मैं आपके साथ में कर डिस्कस करूँगा, ठीक है न, भूलूंगा नहीं, आपको पता है मैं कोई भी तो वो चीज़ आपको मैं याद रहेगी, मुरे को भी याद रहेगी, मैं कल आपके साथ में डिस्कस कर लूँगा, ठीक है न, वैसे पिच्चर वल आर्टिकल मैंने सेव करेकर रख रखा है, वो आपके साथ मैं कल डिस्कस कर लिया जाएगा.